आज हम आयुर्वेदिक तरीके से जानने वाले हैं क्षीर पाक विधि के बारे में। काफ़ी लोगों को नॉलेज नहीं रहता आयुर्वेदिक के बारे में। आज की रेसिपी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली। प्लीज़ आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें। संक्षेप में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो शीर पाक बनाने के लिए हम यहाँ पर नारियल लेंगे, सूखा वाला नारियल, जिसको हम गोला या फिर खोपरा भी बोलते हैं। आप जो भी भाषा में बोलते हो, छोटा या बड़ा किसी भी साइज़ में ले सकते हैं। अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट करने के लिए हम एक बर्तन में यहाँ पर पानी लेंगे और पानी में हम नारियल को डालेंगे। और नारियल जैसे पानी में जाएगा तो यह तैरने लगेगा। हम हाथों से अल्टा पलटा लेंगे इसको और इसको चेक करेंगे कि नारियल का कौन सा भाग जो पानी में ऊपर तैर रहा है, उसको हम यहाँ पर इसमें चाहे तो निशान लगा सकते हो, उस भाग को आप यहाँ पर चिन्हित कर लीजिएगा। पानी में पहले तो एक दो बार अच्छे से अल्टा पलटा लीजिएगा। यहाँ पर पता चल जा रहा है कि कौन सा भाग हमारा यहाँ पर पानी में ऊपर ही रह रहा है। बस हमने यहाँ पर नारियल को निकाल लेना है। तो जैसे दिख रहा है मेरा ये ऊपर का जो टॉप का भाग है वो ऊपर ही पानी में तैर रहा है, तो इसको हम निकाल लेंगे। अब हम इसको कॉटन के कपड़े से पोंछ लेंगे, टिश्यू पेपर से या किसी भी तरीके से आप इसको सुखा लीजिएगा। हमने इसको सुखाना है। फिर हमने यहाँ पर जो भाग ऊपर रह रहा था ना, तो जो मैंने नारियल लिया है उसका ये वाला भाग यहाँ पर ऊपर ही रह रहा था, वहीं पर हम कट लगाएंगे। तो लेंथ वाइज भी और विड्थ वाइज भी एक ही इंच पे हमने चौकोर का एक टुकड़ा निकालना है बीचों बीच से। इससे ज़्यादा कट नहीं लगाना, ऊपर नीचे ज़्यादा कट मत करिएगा। इससे ज़्यादा हमने इसको कट नहीं करना है, बस एक ही इंच का आप पहले से या तो निशान लगा लीजिएगा और आसानी से कट जाता है। तो थोड़ा सा यहाँ पर आप धैर्य से यहाँ पर काम करिएगा और जल्दबाजी मत करिएगा। जल्दबाजी करोगे तो उल्टा पुल्टा भी कट कर सकता है। तो परफेक्टली कट करना है इस तरीके से। और एकदम जो नारियल लिया ना हमने, ताज़ा और फ्रेश है, तो आप चेक करिएगा, थोड़ा सा भी काला होगा तो आप उस पर बिल्कुल भी ना लिए। आधी कटोरी मैं यहाँ पर खसखस ले रही हूँ, आधी कटोरी यहाँ पर बादाम और गुणों से संपन्न हम ले रहे हैं यहाँ पर flex seeds. तो यहाँ पर मैं दो चम्मच ले रही हूँ। सेम तरीके से यहाँ पर ले रहे हैं हम सेसमी सीड यानी कि तिल। काले तिल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वाइट वाले तिल भी। तो सारी मेमोरेबल चीज़ें हैं, पूरा समर से लेकर विंटर तक आप इसको इस्तेमाल करें, पूरे परिवार के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्थी रेसिपी है। तो जितनी हमने यहाँ पर सामग्रियाँ ली है ना, हम ये नारियल के अंदर जो फिल करने वाले हैं, तो कोई सा भी आप चम्मच की सहायता से या फिर इसी तरीके का कोई भी चीज़ का इस्तेमाल करके एक एक करके सारी चीज़ें इसमें डालते जाएगा। इसी तरीके से हमने इसको भरना है, यानी कि थोड़ी सी भी जगह छूटनी नहीं चाहिए। हम इसकी मात्रा ज़्यादा बढ़ा भी सकते हैं, तिल की बढ़ा सकते हैं, बादाम की बढ़ा सकते हैं, flex सीड की बढ़ा सकते हैं और भी कुछ चीज़ें इसमें ले सकते हैं या खसखस की बढ़ा सकते हैं।
एक एक करके हम डालते जाएंगे। इसी तरीके से थाली या प्लेट नीचे आप लगा लीजिएगा। चम्मच से डाल रहे हो तो थोड़ा बहुत तो नीचे गिरेगा और गिरेगा तो फिर हम उसको उठाकर फिर से डाल सकते हैं। अब बादाम डाल देंगे यहाँ पर पूरे। तो जैसे सभी जानते हैं बादाम के बारे में कि दिमाग को बहुत ज़्यादा तेज़ करता है, तो बच्चों की मेमोरी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो समर सीजन चल रहा है तो समर से लेकर विंटर तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, तो बहुत ही ज़्यादा मेमोरेबल चीज़ें हैं। नारियल का टॉप का भाग जो हमने कट करके रखा था उसको अच्छी तरीके से लव करके रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर फ्राई पैन में दूध ले लिया है, एक गाय का दूध है, तो गाय के दूध में हम यहाँ पर इसको बनाएंगे। दूध की मात्रा हमने इतना ही रखना है ताकि जो हमारा नारियल है आधा डूबे। नारियल के लिए हमने दूध इतना ही लेना है ताकि ये पूरी तरीके से डूबे ना। और ऐसा बर्तन भी हमने इस्तेमाल करना है जो कि यहाँ पर खुला मुँह वाला ना हो। जो फ्राई पैन मैंने लिया है उसी तरीके का फ्राई पैन या फिर पतीले में आप ले सकते हो। इससे क्या होगा कि ये फैलेगा नहीं, फिर लुढ़केगा नहीं, तो बड़ी आसानी से ये पकता रहेगा। आप चाहे ढक्कन भी लगा रहे हो और ध्यान भी रखना है जहाँ पर हमने कट लगा रखा है ना वहाँ तक दूध का उबालना है। दूध में अच्छी सी रबड़ी भी बन गई है, तब तक हमने इसको पका लिया है। इसमें आप यहाँ पर दूध को ना साइड साइड से डालते जाएगा, चारों तरफ से पकाते जाएगा। तो जब तक यहाँ पर दूध में रबड़ी ना बने तब तक हमने नारियल को दूध में पकाते जाना है। तो दूध में जो हमने रबड़ी बनाई थी पूरी तरीके से ठंडे भी हो चुके हैं, अब किसी भी तरीके से आप उसका इस्तेमाल करें। तो ये रबड़ी वाले दूध में मैंने नारियल को छोड़ दिया था दो घंटे तक। पूरी तरीके से रबड़ी भी ठंडी हो गई है, नारियल भी ठंडा हो गया। ऊपर का पोर्शन हम निकाल लेंगे और जो नारियल में रबड़ी लगी है सूखे कपड़े से अच्छे से इसको पोंछ लेंगे। अब चाकू या किसी भी चीज़ की सहायता से आप इसको कट करें। और जब ये नारियल पक जाता है उसके बाद ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, जैसे कच्चा नारियल होता है ना उसी तरीके का। अब नीचे आप कोई भी थाली या प्लेट ले लीजिएगा, जो हमने यहाँ पर सामग्री इसमें भरी है ना उनको हम निकाल लेंगे पूरी तरीके से। यहाँ पर पहले तो हम इनको यहाँ पर चेक कर लेते हैं, तो बिल्कुल भी इनमें मॉइस्चर नहीं है। नारियल को रख देते हैं साइड में और इनको हम चेक कर लेते हैं। इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ेगी यदि हम इस तरीके से इसको सूखा यहाँ पर ग्राइंड करेंगे। तो दूध के साथ नारियल को हमने इतना ही पकाना है जब तक इसमें रबड़ी ना बने, और ऊपर ही रखना है टॉप का भाग जहाँ पर हमने यहाँ पर ये सारी सामग्रियाँ भरी थी, और अच्छे से पकाना है। नारियल हमने कट कर लिया है, इसको ग्राइंड करने में आसानी होगी, छोटे-छोटे टुकड़े कट कर रखे हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो गैस पे मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। यहाँ पर एक कटोरी मैं ले रही हूँ फूल वाले मखाने, जिसको हम लोटस सीड्स बोलते हैं। इनको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पर मध्यम पे करें और इनको अच्छी तरीके से यहाँ पर आप रोस्ट करें। इसको भी हम इसके साथ यहाँ पर ग्राइंड करेंगे तो इसको निकाल लेते हैं, अच्छे से यहाँ पर रोस्ट हो गए हैं।
उसी पैन में हम पहले तो साफ़ कर लिए थोड़े से भी, आप यहाँ पर इसमें डस्ट वगैरह होगा तो हम साफ़ कर लेंगे टिश्यू पेपर या कॉटन के कपड़े से। तो इसी में हम थोड़ा सा यहाँ पर सौंफ भी डालेंगे। सौंफ आँखों के लिए बहुत अच्छी होती है और फ्लेवर के लिए भी। तो यहाँ पर मैं एक ही चम्मच ले रही हूँ और गर्मियों में इसकी तासीर ठंडी होती है। हम इसमें फ्लेवर के लिए यहाँ पर डाल रहे हैं, इसकी मात्रा आप घटा बढ़ा भी सकते हो। मैंने यहाँ पर एक ही चम्मच यहाँ पर सौंफ लिया है। हल्के से हमने इसका ड्राई रोस्ट करना है, बस इतने ही, इससे ज़्यादा हम इसको रोस्ट नहीं करेंगे। तुरंत ही इसको निकाल लेते हैं। और जितनी हमने सामग्रियाँ ली है ना, पूरी तरीके से जो ठंडी कर लेनी है। जब ये ठंडी हो जाएगी ना अच्छी तरीके से, तब हम फिर इसको ग्राइंड करेंगे। अब हम इसको ग्राइंड करने के लिए एक ग्राइंडिंग जार यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो मैं बड़ा वाला ग्राइंडिंग जार ले रही हूँ। ऐसा नहीं है कि एक ही साथ हमने इसको ग्राइंड करना है। आपके यहाँ पर जितने भी एक बार में आ जाए उतने यहाँ पर ग्राइंड करो और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके ग्राइंड करते जाओ। मैंने यहाँ पर बड़ा वाला ग्राइंडिंग जार लिया है। एक एक करके सारी सामग्रियाँ मैं डालूँगी पूरी तरीके से जब ठंडी हो जाए। तो यहाँ पर मैं लौंग भी ले रही हूँ कुछ, साथ में यहाँ पर काली मिर्च भी। लौंग की मात्रा कम रख रही हूँ और काली मिर्च एक छोटी चम्मच के बराबर ले रहे हैं। इसका हम पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें हम ढक्कन लगाएंगे और इसको हम ग्राइंड करेंगे। बारीक से हमने इसका पाउडर बनाना है। तो हमने इसको ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसको एक थाली या प्लेट पे निकाल लेते हैं। इस तरीके से ये ग्राइंड होना चाहिए, ज़्यादा मोटा आप मत रखिए इसको। थाली या प्लेट पे निकालने के बाद हम क्या करेंगे, क्योंकि हम एक साथ इसको नहीं खाने, कटेरियाँ भर भर के नहीं खाई जाती, तो दूध के साथ थोड़ा सा लिया जाता है। तो इसके लिए हम यहाँ पर स्वीटनेस के लिए थोड़ा सा मिश्री का इस्तेमाल करें। तो मिश्री का इस्तेमाल करना है, चाहे तो धागे वाली चाहे तो छोटे वाली। इसको मैंने पहले ही ग्राइंड कर लिया था। आने के बाद आप चेक कर लीजिएगा, जितना स्वीट आपको चाहिए उतना यहाँ पर रखिएगा। तो मिश्री को हमने पाक के साथ अच्छे से यहाँ पर मिला लिया है। अब हमें चाहिए यहाँ पर कोई सी भी सूखी बोतलें, यानी कि सूखी बरनी। बोतलें धो के अच्छे से सुखा लीजिएगा, फिर सूखे कपड़े से अच्छे से इसको पोंछ लीजिएगा। बस कांच की बरनी सबसे बेस्ट रहती है। और जो हमारा पाक है ना, हमने बना रखा है, इसको हम भर देंगे बरनियों में, एक एक करके दोनों बरनियों में भर देंगे। और आगे किस तरीके का इसका यूज करना है वो भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर जो पाक होता है उसको कटोरियाँ भर भर के नहीं खाया जाता है और प्रेगनेंसी के दौरान तो आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। तो प्रेगनेंसी के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बड़ी आसानी से खा सकते हो। मौसम भी देखना है कि कौन सा है, आप इसको ले सकते हो समर में या फिर ले सकते हो विंटर में। इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, बच्चों के ब्रेन को डेवलप करने में हेल्प करता है। तो गुणों से भरपूर हमने हर चीज़ का इस्तेमाल यहाँ पर किया है, जो कि हमारे हार्ट से लेकर हेल्थ से लेकर मेमोरी से लेकर बच्चों से लेकर बड़ों से लेकर बुजुर्गों से लेकर सबके लिए ये मेमोरेबल चीज़ें हैं। और आप इस रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा और औषधि के गुणों के तौर पे इसको इस्तेमाल करें। कटोरियाँ भर भर के नहीं खाई जाती है, बल्कि किस तरीके से इसका इस्तेमाल करना है वो जान लेते हैं।
आप इसे सुबह नाश्ते में ले सकते हो या फिर खाने के बाद सोने से पहले। गुनगुना सा दूध लेना है और एक चम्मच भर के ये पाक लेना है, इसको अच्छे से मिला लेना है। छोटे से लेकर बड़ों से लेकर बुजुर्गों से लेकर सबके लिए बहुत ही मेमोरेबल यहाँ पर ये औषधि है। तो औषधि गुणों तौर पर यहाँ पर इसको इस्तेमाल करें। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.